हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त Dr Vivek Maheshwari. psychology की पाठशाला की सीरीज में हम लोग इमोशन के टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे। इमोशन क्या होते हैं, इमोशन डेवलप कैसे होता है, इमोशन कितने प्रकार के होते हैं, ये सब चीजें हमने डिस्कस की हैं अपने कुछ पिछले वीडियोस में। और आज इमोशन को ही आगे बढ़ाने वाले हैं और आज हम इमोशन की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी को समझने वाले हैं और उस थ्योरी का नाम है James Lange theory of emotion. James Lange, ये दो लोग थे, एक नहीं है, ये दो लोग हैं, एक है जेम्स, एक है लांजे। जेम्स का जो पूरा नाम है वो है आपका विलियम जेम्स, विलियम जेम्स, और दूसरे जो है लांजे, इनका नाम था कार्ल लांजे। इन दोनों ने 1880, 1880 में अपनी अलग-अलग थ्योरी दी थी इमोशन के ऊपर, लेकिन इन दोनों ही के विचार एक जैसे थे इमोशन को समझाने को लेकर। तो एक थ्योरी बन गई जिसको नाम दे दिया गया James Lange theory of emotion. और इस जेम्स लांजे थ्योरी को हम बायोलॉजिकल या फिजियोलॉजिकल थ्योरी भी कहते हैं, क्योंकि इसका एक बायोलॉजिकल या शारीरिक आधार है। अब इस जेम्स लांजे थ्योरी को समझने के लिए पहले हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। आप ये बताएं कि आपके सामने एक कुत्ता आया, एक डॉगी आया जो बहुत बड़ा है, छोटा सा नहीं है जिसको आप खिलाते हैं, बहुत बड़ा डॉगी आया। और बहुत बड़ा डॉगी आएगा तो क्या होगा? आप उसको देखेंगे, आपको डर लगेगा और आप भाग जाएंगे। यही तो होता है। ये कॉमन सेंस यही है कि जब भी कोई इमोशनल कोई सिचुएशन हमारे सामने आती है और इमोशनल सिचुएशन जैसी हमारे सामने आई वैसी एक इमोशनल एक्सपीरियंस हम में हुआ, और जब इमोशनल एक्सपीरियंस हुआ तो हमें इमोशनल बिहेवियर होता है। तीन चीजें ध्यान रखने वाली हैं, एक है इमोशनल स्टिमुलस, एक है इमोशनल एक्सपीरियंस और तीसरा है इमोशनल बिहेवियर। मैंने अभी कहा कि इमोशनल स्टिमुलस क्या हो गया, डॉग, कि आपके सामने डॉग आया जो बहुत बड़ा है। अब जैसे ही कुत्ता आया तो इमोशनल एक्सपीरियंस, आपको डर लगता है, आपको कुत्ते को देखकर डर लगता है, इमोशनल एक्सपीरियंस दूसरा हुआ। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि जैसे ही आपको देखकर डर लगा, आपने क्या किया, दौड़ लगानी शुरू कर दी कि भाई साहब इससे कैसे भी करके बचना है। अगर हम स्टेप देखें कि क्या हुआ, सबसे पहली चीज एक इमोशनल स्टिमुलस आया, इमोशनल स्टिमुलस के बाद एक इमोशनल एक्सपीरियंस हुआ, मतलब कि डर लगा, डर लगा तब इमोशनल बिहेवियर हुआ कि हम भागे।
लेकिन जेम्स लांजे कुछ अलग बातें करते हैं। जेम्स लांजे कहते हैं कि नहीं साहब, ऐसा नहीं होता है कि आपको डर लगता है फिर आप भागते हैं। ये तो कॉमन सेंस है कि आपको क्या होता है कि आपको किसी से हेट है तो आप क्या कर लेते हैं, मुंह फेर, अरे मैं मुझे बात नहीं करना है, आप मुंह फेर लेते हैं। आपको किसी से प्यार आता है तब आप उसको देख के मुस्कुरा देते हैं, ये आप करते हैं। लेकिन जेम्स लांजे कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होता है, आप कुत्ते को देखकर भाग गए इसलिए आपको डर लगता है। आपने किसी को देखा और किसी को देखने के बाद आपने मुंह फेर लिया इसलिए आपको हेट हुई है, इसलिए आपको घृणा हुई है। अगर आप उसको देख के मुंह नहीं फेरते तो आपको हेट नहीं होती। अगर आप उस कुत्ते को देखकर अगर नहीं भागते तो आपको डर नहीं लगता। अगर आप किसी को देख के नहीं मुस्कुराते तो आपको प्यार नहीं आता। हम क्या कह रहे थे? हम ये कह रहे थे या हम लोग ऐसा समझते हैं कि नहीं भाई साहब, जैसे ही मुझे डर लगा उस कुत्ते से मैं भाग गया। जेम्स लांजे कहते हैं कि नहीं, आप भागे इसलिए आपको डर लगा, आपने मुंह फेरा इसलिए आपको हेट हुई, आप हंसे इसलिए आपको खुशी हुई। पहले खुशी नहीं हुई, आप हंसे इसलिए आपको खुशी हुई। बिल्कुल कॉमन सेंस के ठीक अपोजिट। तो अब क्या हुआ कि पहली चीज क्या हुई कि पहली चीज की आपने डॉगी को देखा अकॉर्डिंग टू जेम्स लांजे, उसके बाद आप भाग गए और भागने के बाद क्या हुआ है, आपको डर लगा। अगर आप नहीं भागते तो आपको डर नहीं लगता, ऐसा जेम्स लांजे कहते हैं। अभी मैं ये वन टू हटा देता हूं क्योंकि मैंने नीचे भी वन टू लिख रखा है तो आपको समझ में नहीं आएगा। ये बात समझ में आ गई आपको कि पहले इमोशनल बिहेवियर हुआ, पहले आप भागे इसलिए इमोशनल एक्सपीरियंस हुआ, आप भागे इसलिए डर लगा है अकॉर्डिंग टू जेम्स लांजे। अब इसको हम एक पक्ष तो ये हो गया, अब दूसरा आप कुछ एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। सेम वही कॉन्सेप्ट नीचे है, लेकिन जो ये नीचे है ये एक पिक्टोरियल फॉर्म में है। मैंने क्या कहा था कि जेम्स लांजे जो थ्योरी है वो बायोलॉजिकल है, उसका एक शारीरिक आधार है। अब शारीरिक आधार कैसे है? सबसे पहले वही बात, डॉगी, डॉग आपने, डॉग आपके सामने आया। अब जैसे डॉग आपके सामने आया तब आपकी आंखों ने देखा। इसका मतलब समझ में आ रहा है कि देखिए इमोशन को उत्पन्न होने के लिए कोई ना कोई स्टिमुलस, कोई इमोशनल स्टिमुलस जो कि संवेग उत्पन्न कर सकता है, उस स्टिमुलस का होना जरूरी है। अगर आपके सामने वो, वो स्टिमुलस नहीं होगा तो इमोशनल बिहेवियर भी, भी नहीं होगा और इमोशनल एक्सपीरियंस भी नहीं होगा। तो सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले एक डॉग था, आप खड़े थे मार्केट में, डॉग को आपने देखा, आपने मतलब आपकी आईज ने देखा। अब जैसे ही आपकी आईज ने देखा तो आईज जैसी स्टिमुलेट हुई, इसमें सेंसरी नर्व इंपल्स उत्पन्न हुई और वो नर्व इंपल्स, ये आपका ब्रेन है और ये नर्व इंपल्स कहां गई, इस ब्रेन में गई। कहां से? आपकी आंखों से आपके ब्रेन में नर्व इंपल्स गई और तब आपने परसेप्शन किया, अच्छा ओ डॉगी है, लेकिन वो नर्व इंपल्स इतनी फास्ट गई और इतनी फास्ट आपने उसका इंटरप्रिटेशन हुआ आंखों से देखने के बाद तुरंत आपने कह दिया ओह डॉगी। अब अभी क्या हुआ, अभी आप डॉग दिखा है, अभी इमोशन नहीं हुआ है। अब जैसे ही जेम्स लांजे कहते हैं कि आपको डॉग दिखा, वो ब्रेन इंपल्स, ब्रेन, ब्रेन जो इंपल्स है, नर्व इंपल्स है, वो ब्रेन में गई। और अब क्या हुआ, यहां से एक नर्व इंपल्स निकलती है जो आपको दिख रहा होगा, ये दो नंबर की नर्व इंपल्स ब्रेन से निकली, वो नीचे निकली और ये एक्सटर्नल ऑर्गन में भी गई और इंटरनल ऑर्गन में भी गई। हुआ क्या कि आपने ब्रेन में ये मैसेज पहुंचा या ब्रेन ने ये इंटरप्रिएट किया कि सामने डॉगी है, तो ब्रेन से नर्व इंपल्स गई कहां पर, मेरे हाथ पैर में, मेरे एक्सटर्नल ऑर्गन में, और दूसरा मेरे इंटरनल ऑर्गन में। जैसे ही मेरे इंटरनल ऑर्गन में वो जो इंपल्स गई है वो क्या करेगी, अंदर मतलब आंतरिक जो अंग है उसको प्रभावित करेंगी। और जो एक्सटर्नल ऑर्गन में जो नर्व इंपल्स गई है, और ये दोनों नर्व इंपल्स क्या है, एक साथ जाती हैं, मतलब कि एक ही साथ, सॉरी ये जो है ना एक एक नर्व इंपल्स आई और ये दोनों जगह बढ़ गई, इंटरनल ऑर्गन में भी चलेगी और एक्सटर्नल ऑर्गन में भी चलेगी। इंटरनल ऑर्गन में गई तो उसने किडनी को प्रभावित किया, आपके सांस लेने की गति को प्रभावित किया, आपकी हार्ट बीट को प्रभावित किया, और जैसे ही एक्सटर्नल ऑर्गन में गई तो आप भागने के लिए तैयार हो गए। और अब आपने क्या है, जैसे ही दोनों दोनों ही इंटरनल और एक्सटर्नल ऑर्गन ये दोनों स्टिमुलेट हुए, आप भाग गए। अब जैसे ही आप भागे वैसे ही क्या हुआ, एक्सटर्नल ऑर्गन से फिर एक नर्व इंपल्स गई आपके ब्रेन में चार नंबर की, और इंटरनल ऑर्गन से एक, एक ब्रेन में इंपल्स गई तीन नंबर की। ये दोनों इंपल्स एक साथ ऊपर गई और ब्रेन में गई, और जब आप भागे तब क्या हुआ, तब आप में इमोशन हुआ। अभी इमोशन पहले क्या हो रहा था, मैंने क्या कहा, पहले आईज ने देखा, नर्व इंपल्स ब्रेन में गई, ब्रेन से नर्व इंपल्स एक्सटर्नल ऑर्गन और इंटरनल ऑर्गन में आई, और जैसे ही इसमें आई ये दोनों ही स्टिमुलेट हुए, और ये यहां से आप दोनों ने मतलब भागना आपने शुरू किया, इन दोनों से ये नर्व इंपल्स तीन और चार नंबर ऊपर गई कि साहब मैं भाग रहा हूं, अब मुझे डर लग रहा है। पहले नहीं लग रहा था, अब मुझे डर लग रहा है कि मैं ये नर्व इंपल्स से आप समझ गए होंगे इस पिक्चर से। तो अब आपको क्या हुआ, देखिए जब ये थ्री और फोर नंबर की नर्व इंपल्स ब्रेन में जाएगी ना तब आपको डर लगेगा, और जब ये टू नंबर की नर्व इंपल्स एक्सटर्नल और इंटरनल ऑर्गन में जाएगी तब आप क्या करेंगे, तब आप भागेंगे, तब आप भागेंगे। किसको देखकर, ये डॉगी को देखकर। ये है ये है पिक्चर नंबर टू।
अब इससे एक चीज समझ में आ रही है कि इस पिक्चर से कि सब जेम्स लांजे बिल्कुल सही कह रहे हैं। सही क्यों कह रहे हैं कि जैसी मेरी आंखों ने देखा, मेरे इंटरनल एक्सटर्नल ऑर्गन प्रभावित हुए, मैं भागा और नर्व इंपल्स फिर वापस भागने की मेरी ब्रेन में गई और ब्रेन में हुआ कि साहब मैं भाग रहा हूं, मतलब कि मुझे डर लग रहा है। अगर मैं नहीं भागता, मेरी मैं कुछ भी नहीं करता, मैं सीधा खड़ा रहता, मेरे ना एक्सटर्नल ना ही मेरे इंटरनल ऑर्गन में चेंज आता, मैं नहीं, नहीं भागता तो मुझे डर नहीं लगता। यह है आपकी James Lange theory. James Lange theory को एक हाइपोथेसिस है जिसका नाम है फेशियल फीडबैक हाइपोथेसिस, ये सपोर्ट करती है। फेशियल फीडबैक हाइपोथेसिस है जो कि जेम्स लांजे ने जो कहा उसको सपोर्ट करती है। और ये जो फेशियल फीडबैक हाइपोथेसिस में एक लायर्ड और मैट्सुमैट्स एक साइकोलॉजिस्ट हैं, विद्वान हैं, और इन दोनों ने शोध किया कि facial expression can change the emotion, emotional experience and reflect emotion. इसका मतलब क्या है कि जो आपके फेशियल एक्सप्रेशन है, फेशियल फीडबैक हाइपोथेसिस क्या कह रही है कि जो आपके फेशियल एक्सप्रेशन है वो चेंज होते हैं तो आपका इमोशनल एक्सपीरियंस चेंज होता है। इसको सीधा सीधा सा समझ लें, दो चीजें होती हैं फेशियल एक्सप्रेशन हाइपोथेसिस कहती है। एक, एक होती है आपकी इमोशनल, कि आप फेशियल एक्सप्रेशन में चेंज करें आपका इमोशन चेंज हो जाएगा, और जैसे ही आपका इमोशन चेंज हुआ तो वो जो इमोशन है वो आपके फेस पे रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएगा। इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि आपने क्या किया, मैं सीधा खड़ा हूं, मैंने अपने फेशियल एक्सप्रेशन में चेंज किया, मैं मुस्कुराया, मुस्कुराया इसलिए मुझे खुशी हुई है, मुझे खुशी हुई इसलिए नहीं मुस्कुराया, मैं मुस्कुराया तो इसलिए मुझे खुशी हुई, और जैसे ही मुझे खुशी हुई तो क्या हुआ, उस वो इमोशन मेरे फेस पर रिफ्लेक्ट हो रहा है। इसलिए इस हाइपोथेसिस, ये जो हाइपोथेसिस है या ये जो रिसर्च है, ये इस जेम्स लांजे थ्योरी को सपोर्ट करती है। क्या हुआ, मैंने क्या किया, फेशियल एक्सप्रेशन मैंने दुख वाले बनाए तब मुझे दुख की फीलिंग हो रही है। अगर मैं फेशियल एक्सप्रेशन कुछ ना बनाऊं, मैं तो बिल्कुल चुपचाप बिल्कुल न्यूट्रल भाव में खड़ा रहूं, कोई कोई भी इमोशन आएगा नहीं। पहले फेशियल एक्सप्रेशन चेंज होंगे, उस फेशियल एक्सप्रेशन जैसे चेंज हुए वैसा इमोशन की अभिव्यक्ति होगी और उस इमोशन की अभिव्यक्ति मेरे चेहरे पर दिखेगी, खुशी मेरे चेहरे पर दिखेगा, सैडनेस मेरे चेहरे पर दिखेगा, हेट। तो ये थ्योरी है। मैं फिर बस एक, एक मिनट में इसको रिपीट करता हूं। जेम्स लांजे कहते हैं कि भाई साहब इमोशनल बिहेवियर पहले होता है, इमोशनल एक्सपीरियंस बाद में होता है। भागते आप पहले हो, डर बाद में लगता है। पहले आप मुंह फेर लेते हो इसलिए आपको हेट होती है। पहले आप क्या करते हो, पहले आप किसी के पास जाते हो तब आपको लव होता है। अगर ना जाओ कोई लव नहीं, आप मुंह ना फेरो तो कोई हेट नहीं, आप ना भागो तो कुत्ते से किसी भी चीज से कोई डर नहीं।
यही है जेम्स लांजे थ्योरी। मैं ऐसा मान के चलता हूं कि आपको ये थ्योरी बहुत अच्छी लगी होगी, समझ में आ गई होगी। कल या जब भी हम नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे इमोशन की अगली थ्योरी के ऊपर। Thank you, thank you very much.